नमस्कार और welcome to affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में आप सब लोगों ने सुना होगा कि INS Vikrant के sea trail स्टार्ट हो चुके हैं और indian navy ने एक बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा मैजेस्टिक वीडियो यहाँ पर रिलीज़ करी है जो मैं आप सबको दिखाना चाहूँगा। सो, यहाँ पर आप देख पाओगे एक बहुत ही ज़्यादा प्राइड की मोमेंट है पूरे देश के लिए। हमने खुद एज ए नेशन बिल्ड किया है एक aircraft carrier. दुनिया में गिनती के छः से सात देश हैं जो खुद एक aircraft carrier बिल्ड कर सकते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे एक made in India aircraft carrier. जंगल में हो सकता है कभी आपने शेर देखा हो किसी मूवी में या फिर किसी वीडियो में, अलग उसका एक रौब होता है, अलग एक कॉन्फिडेंस होता है। सेम टाइप का कॉन्फिडेंस यहाँ पे आप देखोगे, it looks absolutely majestic. Now यहाँ पे आप पूछ सकते हैं ठीक है सर, मजेस्टिक मजेस्टिक अपनी जगह है, मगर इसकी कॉस्ट क्या है, how much did it cost to build in India? तो इसकी टोटल कॉस्ट है रफली 3.5 बिलियन डॉलर्स। इंडियन रुपीस में आप कह सकते हैं रफली तेईस हज़ार करोड़ का हमको पड़ा है INS Vikrant. अब यहाँ पे आप कहोगे wow that's a lot of money, I mean हमारा देश अभी भी एक डेवलपिंग कंट्री है, बहुत सी नीड्स अभी पूरी करनी है, क्या इतना सारा पैसा एक मिलिट्री इक्विपमेंट में हमको इन्वेस्ट करना चाहिए? तो मैं आपको यहाँ पर यह बता दूं, मेड इन india का फ़ायदा यही होता है कि जो ये 3.5 बिलियन डॉलर्स है, इसमें से मेजॉरिटी, सारा तो नहीं मगर मेजॉरिटी जो यहाँ पर अमाउंट है ये हमारे देश की इकोनॉमी में ही गया है, क्योंकि ओवरऑल 50 से अधिक जो भारतीय मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको यहाँ पर मिले थे टेंडर रिगार्डिंग दिस प्रोजेक्ट। किसी मैन्युफैक्चरर ने यहाँ पर कुछ बनाया है, किसी और ने यहाँ पे कोई और कंपोनेंट बनाया है, और ओवरऑल इसको बिल्ड किया है कोचिन शिपयार्ड ने, भारतीय कंपनी है, और इसको यहाँ पर बनाते वक्त 2000 इंडियंस को रोजगार मिला है और टोटल 40,000 लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट मिली है इनडायरेक्टली। तो ये सारा पैसा, ये सारा रोजगार आप कह सकते हैं 80 टू 85% भारत में ही आया है। अगर ये aircraft carrier सीधा हमने परचेज कर लिया होता रशिया से या फिर यूएसए से, तो सीधा सारा पैसा जाता उनकी जेब में। इससे पहले जो हमने aircraft carrier परचेज किया है फ्रॉम रशिया, जिसको हम आज के समय कहते हैं INS vikramaditya, उसकी कॉस्ट थी 2.8 बिलियन, मगर वो हमने परचेज किया था 2008 में और वो थोड़ा सा एक आउटडेटेड एयरक्राफ्ट भी है। This is very much a new aircraft carrier made in India और बहुत सारा पैसा हमने अपनी ही इकोनॉमी में पंप किया है थ्रू दिस प्रोजेक्ट। और अगर हम बात करें टॉप स्पीड की, तो इस aircraft carrier की टॉप स्पीड है अराउंड 28 नॉट्स। लेंथ को आप अगर देखो तो 262 मीटर्स की इसकी लेंथ है। डिस्प्लेसमेंट वेट है इसका अराउंड 40 टू 45,000 टन। और जब इसके sea trail हुए तो देश के पीएम ने भी यहाँ पर ट्वीट किया है कि the indigenous aircraft carrier Vikrant designed By Indian Navy's design team and built by Cochin Shipyard Limited undertook its maiden sea trial. अब यहाँ पे आप देखोगे हर जगह सेम बात लिखी है, sea trail. ये sea trials क्या होते हैं? क्या ये aircraft carrier तैयार हो गया है, navy के पास पहुंच गया ये? तो इसका आंसर है नहीं। Sea trial in very simple words होता है टेस्टिंग फेज। तो यहाँ पर अभी हम टेस्ट कर रहे हैं कि जब ये सेल पर जाता है aircraft carrier तब क्या कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, क्या कोई इश्यूज आते हैं। तो अभी के लिए sea trials हो रहे हैं, अभी इसकी डिलीवरी और कमीशनिंग होगी, उसके बाद ये बन जाएगा पार्ट भारतीय नौसेना का। और डिलीवरी और कमीशनिंग कब होगी? कमीशनिंग हम मान के चल रहे हैं इसकी हो जाएगी अगस्त 2022 में, तो एक और साल यहाँ पर लगेगा। उसके बाद india के पास ऑफिशियली हो जाएंगे दो aircraft carrier, एक तो INS vikramaditya ऑलरेडी हमारे पास है और दूसरा पहला made in India aircraft INS Vikrant. और दुनिया में मैं आपको ये बता दूं कि गिनती के देश हैं जिनके पास एक से अधिक aircraft carrier है। एक्चुअली एक aircraft carrier वाले भी देश दुनिया में बहुत कम है। यहाँ पे आप देखोगे एट कंट्रीज जिनके पास एक aircraft carrier है आज के समय, USA, China, Italy, UK, France, India, Russia, Spain. अब यहाँ पे आप कहोगे वेट वेट वेट, जापान कहाँ पे है? यहाँ पे जापान का भी काफ़ी बार सुना है कि मालाबार नेवल एक्सरसाइज में वो लेके आते हैं अपना aircraft carrier या फिर किसी टाइप का कैरियर तो वो लाते ही हैं। तो जापान यहाँ पर क्यों नहीं है? देखिए अब क्या हो रहा है कि दुनिया भर में जो भी लिस्ट बन रही है aircraft carrier की, वहाँ पर उन कंट्रीज को काउंट नहीं करते जिनके पास हेलीकॉप्टर कैरियर है। Helicopter carrier all together different होते हैं। अगर आप बात करें हेलीकॉप्टर कैरियर की तो वहाँ पर ये सब देश आएंगे। यूएसए के पास 10 हेलीकॉप्टर कैरियर हैं, जापान के पास है 4, फ्रांस के पास है 3, थाईलैंड के पास भी एक हेलीकॉप्टर कैरियर है। और जो हेलीकॉप्टर कैरियर है ये दिखता है कुछ हद तक ऐसा। साइज में ये aircraft carrier के आप कह सकते हैं एक तिहाई या फिर ऑलमोस्ट 50% के आसपास का होता है। और यहाँ पर जैसे कि आप समझ पा रहे होंगे हेलीकॉप्टर्स टेक ऑफ या लैंडिंग कर सकते हैं। ना अब आप यहाँ पर पूछोगे कि जापान aircraft carrier क्यों नहीं बिल्ड करता, ये हेलीकॉप्टर कैरियर क्यों बनाते हैं, वो भी 4 और यूएसए भी। देखिए जापान की रिसेंटली मैंने डिफेंस रिपोर्ट पढ़ी थी, उन्होंने वहां पर यह कहा है, इनकी सोच है, जापानीज मिलिट्री एक्सपर्ट्स की सोच ये है कि aircraft carrier यूजलेस है अनलेस आपको बहुत ही दूर अटैक करना हो। यूएसए के केस में aircraft carrier इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यूएस को पूरा एक ओशन क्रॉस करना पड़ेगा, पैसिफिक ओशन, चाइना पे या फिर रशिया पे अटैक करने के लिए। मगर जापान ये मानता है कि उनके केस में एक बहुत ही छोटा सी उनको क्रॉस करना है, सी ऑफ जापान, और फिर चाइना के अगेंस्ट वॉर स्टार्ट हो जाएगी, तो इनको aircraft carrier की आवश्यकता नहीं है। ये फोकस करते हैं हेलीकॉप्टर कैरियर पे क्योंकि ये लोग मानते हैं कि चाइना की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है उनकी सबमरीन्स, उनकी पनडुब्बी, और हेलीकॉप्टर से आप सबमरीन्स को हंट कर सकते हो। तो जापान ने बहुत सोच समझकर aircraft carrier को इग्नोर करके सिर्फ फोकस किया है हेलीकॉप्टर कैरियर पर। ना ये सब सुनने के बाद आप पूछेंगे तो क्या india यहाँ पर गलत रास्ते पे है? तो इसका आंसर है नहीं। देखिए, ये बस जापान की थ्योरी है। एक्चुअली में कल को अगर एक बहुत बड़ी वॉर होती है तब उस वक्त पता लगेगा कि aircraft carrier का क्या यूज़ है, क्या उसका इम्पैक्ट होगा। india ऑफ कोर्स मान के चल रहा है कि हमारे पास दो aircraft carrier होने चाहिए, मगर हमारे पास हेलीकॉप्टर कैरियर इस वक्त हैं जीरो। और मैं आपको ये बता दूं कि INS Vikrant, इसका इनिशियली नाम था I A C one. I A C one क्यों? आई ए सी की फुल फॉर्म है यहाँ पर indigenous aircraft carrier. इंडिजिनस मतलब कि जो आपने खुद बनाया हो, और वन इसलिए क्योंकि ये पहला aircraft carrier है जो भारत ने खुद बनाया है। ना यहाँ पे आप पूछोगे अच्छा तो आई ए सी टू का भी प्लान है, तो देखिए एक प्रपोजल है कि आई ए सी टू भी बनाया जाए। I N S विशाल भारत का तीसरा aircraft carrier भी हम बना सकते हैं, मगर सरकार अभी के लिए इसको लेकर इतनी एक्साइटेड है नहीं, क्योंकि देखो जब आप बनाओगे एक aircraft carrier, साथ में आपको एयरक्राफ्ट भी चाहिए। अब अगर हम बात करें INS Vikrant की, तो उसके लिए हमने मिग 29 परचेज किया रशिया से, हम कमाव हेलीकॉप्टर वहां पे डिप्लॉय करेंगे। सिमिलरली कल को अगर हम बनाते हैं एक और aircraft carrier, इसको बनाने में ही आपके लग जाएंगे 25 से लेकर छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए। फिर उसके बाद इसके लिए आपको चाहिए होंगे एयरक्राफ्ट्स और हेलीकॉप्टर आपको चाहिए होंगे, उसके एडिशनल आप मान के चल लीजिए 15 से लेकर बीस हज़ार करोड़ रुपए मिनिमम आपको खर्चने ही होंगे। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे खर्चा हो जाएगा आपका चालीस हज़ार करोड़ का। तो सरकार अभी इसको लेकर इतनी एंथुसियास्टिक है नहीं। सरकार अभी के लिए फोकस कर रही है सबमरीन्स पर, मेड इन india सबमरीन्स। इसलिए आपने देखा होगा कि प्रोजेक्ट 75 आई को बहुत ही जल्दी फंडिंग मिल चुकी है। मगर इवेंचुअली मैं मानता हूं कि भारत को सोचना होगा कि 2030 तक जो समीकरण बनेंगे उसके हिसाब से हमारे पास क्या मिनिमम तीन aircraft carrier होने चाहिए या फिर दो ही बहुत है। मैं पर्सनली मानता हूं कि 2030 तक भारत के पास होना चाहिए INS vikramaditya, INS Vikrant और आईएनएस विशाल रेडी होना चाहिए, क्योंकि चाइना जिस स्पीड से aircraft carrier बिल्ड कर रहा है, ये आराम से पाँच से लेकर छः aircraft carrier बिल्ड कर देंगे 2030 तक। तो हम चाइना से बहुत पीछे हो जाएंगे इस मामले में। तो हमको यहाँ पर एटलीस्ट कुछ हद तक कैचअप करने की आवश्यकता है। अगर चाइना के पास होते हैं 2030 में छः aircraft carrier, तो हमारे पास एटलीस्ट तीन तो होने ही चाहिए। और फिर यहाँ पे बात आती है टेक्नोलॉजी की। आपने एक टेक्नोलॉजी डेवलप करी, जो भी यहाँ पर डिज़ाइन है INS Vikrant का, ये डेवलप किया गया है by D and D, directorate of naval design. Build हम कर रहे हैं इसको कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा, जो अपने आप में एक सरकारी कंपनी है under the ministry of shipping. तो ये सारा एक्सपीरियंस, ये सारी एक्सपर्टीज, क्या हम इसको बिल्कुल छोड़ देंगे इन द फ्यूचर कोई भी aircraft carrier ना बना के? तो ये हमको कहीं ना कहीं सोचना होगा कि इतने लंबे समय के बाद तो हमारे पास फाइनली एक्सपर्टीज आई है कि एक aircraft carrier बनाते कैसे हैं। तो I think time आ चुका है कि इन द फ्यूचर भी हम एक और प्रोजेक्ट स्टार्ट करें, एक तीसरा aircraft carrier indian navy को चाहिए होगा।
क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो INS Vikrant के 76% जो कंपोनेंट्स हैं ये है मेड इन india, बाकी हमने काफ़ी इसके कंपोनेंट्स इंपोर्ट भी किए हैं फ्रॉम वेरियस कंट्रीज। तो जो ये 76% है इन द फ्यूचर इसको हम आराम से 85 टू इवन हो सकता है 90% में भी हम कन्वर्ट कर दें इसको। और फिर अगर बात आती है एयरक्राफ्ट की, तो वहाँ पे हम फोकस कर सकते हैं कि क्यों ना हम सिर्फ यहाँ पर मेड इन india aircraft ही यूज़ करेंगे, मेड इन india हेलीकॉप्टर्स ही यूज़ करेंगे। हमारे पास ऑलमोस्ट 10 साल का टाइम है, I am sure we can manage this. तो देखिए अभी के लिए तो देश वेट कर रहा है अगस्त 2022 का, जब india के पास ऑफिशियली आ जाएगा INS Vikrant, and this will be a huge achievement. एक और इससे india के पास पावर ये भी आती है कि कल को अगर मान लीजिए कोई आसियान देश है, इंडोनेशिया है, फिलीपींस है, वो भी यहाँ पर भारत को कह सकता है कि प्लीज़ हमारे लिए एक aircraft carrier बिल्ड करिए। और मैं आपको बता देता हूँ कि आने वाले 3 से लेकर 4 साल में भारत के पास डेफिनेटली एक एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग का ऑर्डर भी आएगा किसी ना किसी देश के थ्रू। इससे हम विदेशी मुद्रा भी कमा पाएंगे। So this is a great news overall. और इन द फ्यूचर अगर INS Vikrant से रिलेटेड कोई और डेवलपमेंट्स होती है तो मैं अपडेटेड वीडियोस भी लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का यूपीएससी कॉम्बो ऑफर अवेलेबल है। सिंपली यहाँ पर जाओ, कमेंट सेक्शन में क्लिक करो यहाँ पर एक लिंक पे। अगर आप मोबाइल फ़ोन पे हैं तो पहले डाउनलोड करो Unacademy के ऐप को, फिर यहाँ पे क्लिक करना लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये यूनिक कॉम्बो पैक। यहाँ पे आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी आप कर पाएंगे। ये कोर्सेज अलग-अलग परचेज करोगे तो 10,000 से ऊपर आपको वैसे ही खर्चने होंगे, मगर यहाँ पे एक तो आपको मिलता है कॉम्बो का डिस्काउंट, उसके ऊपर आपको मिलेगा एक एडिशनल डिस्काउंट अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पर promo code PD10, the prices will fall. So use the promo code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.